समस्कार दोस्तों क्या आप भी ये जानना चाहते हैं कि फोन पे का पासवर्ट कैसे चेंज करें यदि हाँ तब आज आज आपको इस वीडियो में इसकी पूरी जानकरी दी जानी वाली है आपको बस बताएगे स्टेप्स को सही तरिके से पालन करना है जी हाँ आज हम देखे करेंगे फोन पे का पासवर्ट कैसे चेंज कर सकते हैं दोस्तों कभी कबर हमें फोन पे का पासवर्ट या नहीं होता है या फिर किसी दूसरे को भी पासवर्ट लिख हो जाता है ऐसे में हमें इसे बदलता रहना चाहिए दोस्तों शुरू करने से पहले मैं आपको बता हम सब जानते हैं कि फोन पे अभी के समय में एक बहुत ही परिचित तरीका बन गया है ओनलाइन पेमेंट देने के ममले में यहां भारत में इसका इस्तेमल सबसे जादा किया जा रहा है फोन पे एक ऐसा ही उनिफाइट पेमेंट इंटरफेस है जिसको हम शार्ट में यूपियाई कहते हैं फोन पे ऐसा प्लैटफरॉम है जो कि अपने यूजर को एलाव करता है पैसा का अधन प्रदन करने के लिए वो भी बीना किसी एकाउंट नंबर या फिर आएफसी कोट के आपको बस रिसीबर का मूबाइल नंबर या फिर भी पी ये नंबर चाहिए होता है इने पैसा भेजने के लिए वो भी कूची सेकेंड्स में दोस्तो फोन पे में पास्वर्ट चेंज करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने फोन में फोन पे एप खोल लेना है उसके बाद आपको लेफ साइट में कॉर्णर में आपको जो फोफाइल फोटो दिखाई देता है उसमें आपको क्लिक करना होता है उसके बाद स्क्रॉल डाउन करने से आपको चेंज पास्वर्ट का ओप्शन दिखाई देता है फिर उसी पर क्लिक करना होता है क्लिक करते ही आपके सामने एक नया स्क्रीन आपेन हो जाता है जिसमें आपको पुर्णा वाला पास्वर्ट डाल देना होता है दोस्तों अगर आपको पुर्णा वाला पास्वर्ट नहीं पता है तो बिल्कुल ही टेंचन ना ले दोस्तों नीचे आप देख सकते हैं एक option मिल रहा है forgot password का आपको इसके उपर क्लिक कर देना है उसके बाद आपके mobile नंबर पे एक OTP जाने है जिसको दोस्तों automatically verify कर लिया जारेगा अब आप दोस्तों देख सकते हैं आपको नया वाला password डाल देना है तो चलिए दोस्तों हम एक नया password डाल देते हैं जो की है 4 digit का होता है नया वाला password डालने के बाद देख सकते हैं नीचे एक option है proceed का इसके उपर आपको क्लिक कर देना है इसके बाद आप देख सकते हैं your password has been successfully changed please login तो आपको बस confirm पर क्लिक कर देना है इसके तूरंद बाद जो भी password हम change किये थे वो successfully change हो गए है अब आपको simply proceed to login पर क्लिक कर देना है इसके उपर क्लिक करते ही ऐसा interface देखने को मिल जाएगा और जो भी mobile number होगा उसे automatic ले लेगा और उसके बाद नया password जो भी हमने save किये थे उसे यहाँ पर डाल देना है password डलने के बाद दोस्तों देख सकते हैं नीचे एक option आया login का इसके उपर आप क्लिक करेंगे तो आप पहले जैसा phone page interface में आप आ जाएंगे इस तरह से दोस्तों आप phone page का password चेंज कर सकते हैं दोस्तों I hope कि वीडियो आपको काफी पसंद आया अगर वीडियो पसंद आया तो आप एक like कर दीजिए और अपने friends के साथ share कीजिए और दोस्तों एक request है आप से हमारी चैनल को subscribe करना ना भूले